आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको Redmi या फिर MI के फ़ोन में यहाँ पर कीबोर्ड शो नहीं होता है या फिर आपको इस टाइप से शो होता है गूगल वॉइस टाइपिंग कीबोर्ड, तो आप अपने फ़ोन का कीबोर्ड यहाँ पर कैसे ला सकते हैं और अगर आपको यहाँ फिर कीबोर्ड शो नहीं होता है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स में जाइए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा लैंग्वेजेस एंड इनपुट, इस ऑप्शन पर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आएगा करंट कीबोर्ड और यहाँ पर करंट कीबोर्ड ऑप्शन पर क्लिक करिए। और जैसे कि आप देख सकते हैं अगर आपका यहाँ पर गूगल वॉइस टाइपिंग सेलेक्ट होगा तो नीचे एक ऑप्शन आएगा मैनेज कीबोर्ड, इस पर क्लिक करिए। अब आपको यहाँ पर मिलेगा जी बोर्ड या फिर इमोजी कीबोर्ड, तो यहाँ पर आपको उस पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। और नीचे आपको मिलेगा गूगल वॉइस टाइपिंग, तो इस पर क्लिक करके इसे बंद कर दीजिए और आपका जी बोर्ड यहाँ पर ऑन हो चुका है। अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर ठीक हो जाएगी और आपका कीबोर्ड शो होने लग जाएगा। या फिर अगर आप अपने फ़ोन में कोई और कीबोर्ड लगाना चाहते हैं तो यहाँ से उसे सेट कर सकते हैं। इस टाइप से उस पर क्लिक करिए, ओके करिए और यहाँ पर आप यहाँ पर इस ऑप्शन को बंद कर दीजिए, यानी कि इस वाले कीबोर्ड को ऑफ कर दीजिए और जो आपको ऑन करना है उस पर क्लिक करके ऑन इस टाइप से आपको शो हो जाएगा। तो इस तरह से अगर कीबोर्ड आपको शो नहीं होता है तो आप ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।